दिपिका पादुकोर्ण ने अपनी अगामी फिल्म छुटिंग पूरी कर ली यह फिल्म एसे डटाइक सर्वाइवर लक्ष्मी अगरवाल की सिंदिगी पर अधारित है दिपिका ने सोशल मीडिया पर लिखा मेरी करियर की सबसे बहतरिन फिल्म की शूटिंग पूरी हुई छपाग इस पोस्ट के साथ दिपिका ने एक पोस्टर को भी साचा किया जिसमें फिल्म की कास्टर क्रू मेंबर्स उस यादकार लम्हे को हमीशा के लिए क्याद करने के लिए पोस्ट देदे हुई नजर आ ली है दिपिका की पती और अभिनेता रनवीर सिंग ने इस फिल्म के प्रती अपना उत्सा को विक्त करते हुए लिखा इस माचिक के गवा बनने को अब और इंतसार नहीं कर सकता अपने किरदार के बारे में दिपिका ने पहले कहा था यह एक बहुती महत्वपूर्ण कहानी है और यह सची घटना पर अधारित है इसलिए उमीद करती हूँ कि इससे अच्छी चीजे निकल कर आए दिपिका पादुकोण इस फिल्म से किस प्रकार एमोशनली जुड़ गई है इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि वो शुटिंग करते ही वाक्त रो पड़ी बीते दिनों रिपोर्ट्स आये थी कि फिल्म की शुटिंग के पहले दिन ही दिपिका खुद को रोक नहीं पाई और सेट पर ही रो पड़ी थी रिपोर्ट्स का कहना है कि ये प्रोचेक्ट दिपिका के लिए काफी उतार चड़ा भरा है बताले कि मेगना गुलसार दौरे निर्दिशुत ये फिल्म 10 जनवरी 2020 को रिलीस होगी इस फिल्म में दिपिका के साथ विकरांथ मैसी भी है